Hey guys welcome back to my channel Life's Insight Pallavi. आज मैं एक फिर से मोटिवेशन सेक्शन का वीडियो लेके आई हूँ। हम में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें लाइफ में लेट गो करने के लिए कई बार काफ़ी तकलीफ होती है। तो आज हम बात करेंगे on the importance of letting go in your life. हम में से हर कोई किसी ना किसी पॉइंट पे जाके अपनी लाइफ में स्टक हो जाता है, चीज़ें मूव नहीं कर रही होती हैं, कभी हम किसी पर्सन पे फिक्सेटेड हो जाते हैं, कभी किसी बात पे फिक्सेटेड हो जाते हैं, कभी किसी पल पे फिक्सेटेड हो जाते हैं। कई सिचुएशंस पे तो लाइफ हमें हिंट्स भी देती है, बट हम उस पल में समझ नहीं पाते हैं, चीज़ें ड्रैग होती रहती हैं। कई बार होता है कि हम कई सारी जो पास्ट की बीती हुई बातें होती हैं उसे कंटिन्यूसली अपने माइंड में र्यूमिनेट करते रहते हैं, सोचते रहते हैं, अरे यार मैं तो सही थी या मैं तो सही था, तो मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, ये मतलब दुनिया की क्यों ऐसी है कि you know like सब कुछ जो है आ, सही करने के बावजूद भी हर चीज़ जो है ना वो सही क्यों नहीं हो रही है। ऐसे बहुत सारे थॉट्स हमारे सबके दिमाग में एट सम पॉइंट किसी ना किसी पॉइंट पे ज़िंदगी में ज़रूर। और इस सारी सिचुएशन में हमें बहुत अच्छी तरीके से ये चीज़ याद रखनी चाहिए कि हमें अपने आप को ब्लेम नहीं करना चाहिए कि ऑन वाई मी, बिकॉज़ अगर आप सर्टेन फीलिंग जो है वो फील कर रहे हैं तो वो कोई ना कोई रीज़न होता है आपकी लाइफ में, कोई ना कोई ट्रिगर पॉइंट होता है जिसकी वजह से वो आपको फीलिंग हो रही है। हमें उस चीज़ को फिक्स करना है, अपने आप को ब्लेम नहीं करना है कि why why am I feeling this way. There could be anything, right? So you have to understand that आपको अपने आप को कभी भी किसी भी सिचुएशन में ब्लेम नहीं करना। और सेकेंड एस्पेक्ट हमें यहाँ पे जो याद रखने की ज़रूरत है कि हम कभी भी अपने लाइफ के एक एस्पेक्ट के लिए कोई और दूसरा एस्पेक्ट ख़राब ना करें। हमारी लाइफ में जो भी हमारे लाइफ के पार्ट्स होते हैं वो हर कोई हिस्सा है। लाइक करियर आपके लाइफ का एक हिस्सा है, आपकी मैरिज आपकी लाइफ का एक हिस्सा है, आपके बच्चे आपकी लाइफ का एक हिस्सा है, आपकी बाकी जो हेल्थ है वो भी आपकी लाइफ का एक हिस्सा है। तो हर चीज़ जो है वो अपनी लाइफ का एक हिस्सा ही है, वो पूरी लाइफ नहीं है। तो ये अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है कि हम कभी भी एक एस्पेक्ट ऑफ लाइफ के लिए तो कभी भी दूसरा एस्पेक्ट ऑफ लाइफ कभी ख़राब नहीं करना चाहिए। लाइफ में पीस की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है, इसीलिए ये समझना चाहिए कि हमें अपने माइंड को क्लैरिटी और पीस देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। और एक चीज़ जो याद रखने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब भी हम अपनी लाइफ में कोई भी मेजर डिसीजंस लेते हैं तो वो कभी भी इमोशनल स्टेट में नहीं लेना चाहिए। Like whenever you are feeling emotional और low, do not take any decisions at that point in your life. हमेशा वेट करिए कि जब आप थोड़ा सा बेटर फील कर पाएँ उस टाइम पर डिसीजंस लें। एंड हमेशा कोई भी मेजर डिसीजन लेने के पहले हमेशा हर सिचुएशन के प्रोस और कॉन्स दोनों आप एक पेपर पे लिखिए एंड देन प्रॉपरली एक सेन माइंड के साथ उसको डिसाइड करिए कि ये चीज़ मेरे लिए सही भी है या नहीं है। जब आप सेन माइंड में डिसीजन लेंगे तो जनरली आपकी लाइफ में जो चीज़ें होंगी वो ज़्यादा सही डायरेक्शन में जाएंगी। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि डिसीजन मेकिंग आप बहुत प्रैक्टिकली। अब बात करते हैं कि हमें लेट गो कैसे करना चाहिए। तो जब आपको किसी बात को, किसी चीज़ को जब लेट गो करना हो तो सबसे पहले अपने सारे इमोशंस को जर्नल डाउन करना स्टार्ट करिए। जब आप अपने इमोशंस को जर्नल डाउन करना स्टार्ट करेंगे कि इस इस इवेंट के ट्रिगर पॉइंट पे मुझे ऐसा ऐसा फील हुआ, तो जब वो चीज़ आप लिखेंगे तो आपको जो राइट और रॉन्ग का डेफिनेशन है ना, वो बहुत क्लियरली पता चल जाएगा। क्योंकि जब होता है ना, हम हम कंफ्यूज माइंड में होते हैं, हम रूमिनेट कर रहे होते हैं तो हम कभी अच्छी बातें सोच रहे होते हैं, कभी ख़राब बातें सोच रहे होते हैं तो हमें वो क्लैरिटी नहीं आ पाती है। लेकिन जैसे ही आप उस चीज़ को जर्नल डाउन करना स्टार्ट करेंगे अपने इमोशंस को with one one like okay मुझे ऐसा क्यों फील हुआ, कब फील हुआ, किसी पर्सन की वजह से फील हुआ, ट्रिगर पॉइंट था कोई, या फिर मैं इमोशनल था, थी, वो सारे रीजंस आपको क्लियरली समझ में आ जाएँगे। तो जब आप वो चीज़ें समझेंगे ना तो अपनी लाइफ में डिसीजन मेकिंग को और बेटर तरीके से ले जा पाएँगे। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप अपने इमोशंस को जर्नल डाउन। और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो हमें याद रखने की ज़रूरत है कि हमें एक ही ज़िंदगी मिली है और हमें उसमें खुशियाँ भरने की ज़िम्मेदारी हमारी खुद की है। तो लव योर सेल्फ फर्स्ट, बाकी सब कुछ बाद में आता है। तो जब आप अपने आप से प्यार करोगे तो आपकी ज़िंदगी वैसे ही खूबसूरत हो जाएगी। तो इसी बात के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। Love yourself, be happy, be you. And अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो please do like, share and subscribe to my channel. See you in the next video.